खूट पहुत रिख शूत रिखो है खूट यूट एप्ट सेखे भूजी गढ़न असेंडिक प्रिविस क्लास हमने असेंडिक अर्डर के थे ठीक है आज हम once again, today we will do once again ascending order and de-ascending order ascending order मैंने आपको बताया था we will write the numbers smallest to greatest smallest to greater number सबसे छोटे से हम start करते हैं और सबसे last में greatest number लिखते हैं ठीक है? आज हम उसे related एक exercise complete करेंगे chapter 2 था हमारा the numbers N-U-M B-E-R-S the numbers इसका second number हम complete करेंगे numbers are given in the circus arrange them N-U-M B-E-R-S numbers are given numbers are given in the circles in the circles C-I-R C-L-E-S in the circles arrange them in ascending order A-R-R-A-N-G-E arrange them in ascending order ascending order O-R-D-E-R ascending order ठीक है? यह पर 30 27 36 23 33 33 33 24 39 35 32 34 38 32 19 19 25 25 29 37 27 यहाँ पर आपको circles में कुछ numbers दिये हुए हैं इन्हें हमें क्या करना है ascending order में arrange करना है ascending order means सबसे छोटा number हम search करेंगे सबसे पहले कौनसा number करेंगे smallest number तो इन numbers में सबसे smallest number कौनसा है search करेंगे हम 19 ठीक है तो हम यहाँ ठीक है तो 19 तो सबसे पहले हम क्या रिखेंगे 19 फिर 19 से just बड़ा 19 से just बड़ा number कौनसा है 22 ठीक है फिर हम लिखेंगे 22 22 से just बड़ा 23 23 से just बड़ा 24 24 से just बड़ा 25 25 से just बड़ा number 27 27 से just बड़ा number कौनसा है 29 29 से just बड़ा number कौनसा है 30 से just बड़ा number 32 32 से जस्ट बढ़ा 33 33 से जस्ट बढ़ा 33 से जस्ट बढ़ा नमबर 34 34 से जस्ट बढ़ा 35 35 से जस्ट बढ़ा 36 36 से जस्ट बढ़ा 37 37 और 37 से जस्ट बड़ा नंबर 38 और सबसे बिगस्ट नंबर कांसा है 39 सो बिगस्ट नंबर सबसे लास्ट में हम लिखेंगे 39 ठीक है तो इन नंबर्स को आप ध्यान से देखेंगे फटा फट से आप अमनी बुक के अंदर फिल करो इन नंबर्स को यह आपकी पुक एक्सेस है इस वाली पुक में आपको करना है पेज नंबर 24 पर आप यहां पर इसे फटा फट से कम्प्लेट कीजिए जल्दे से आप देखकर इन नंबर्स को कम्प्लेट करो उसके बाद हम एक्सेस कम्प्लेट करेंगे उसके बाद हम करेंगे activity, write numbers in increasing order, increasing order means भढ़ते हुए क्रम में, जैसे 1 to 5 तक लिखना है, 6 to 10, 6, 7, 8, 9, 10, 11 to 15, 11, 12, 13, 14, 15, 21 to 25, 21, 22, 23, 24, 25 इस तरीके से आपको ये सारे जो नमबर दिये हुए हैं, इनको लिखना है, अब हम करेंगे de-ascending order, क्या करेंगे हम, de-ascending order आप साबने ये complete किया, अब हम करेंगे next अब हम करेंगे लिटा, exercise 18 इसमें करना है, numbers are given in the circles सरकल में numbers दिये हुए हैं, arrange them in ascending order इनको अब हम क्या करना है, ascending order में arrange करना है A, double R, A, N, G, E, arrange them in ascending order A, S, C, E, N, D, I, N, G, ascending order, O, R, D, E, R चीक है, let's say for example, 53, 71, 45, 32 इनको हमें ascending order में arrange करना है, ठीक है तो अब ascending order में हम क्या करते हैं, smallest to greater number smallest to greatest number तो सबसे पहले smallest number, which is the smallest number in this circle, सबसे छोड़ा number कौन सा है, 32 तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, 32, 32 से जस्ट बड़ा 45, 45 से जस्ट बड़ा, 53, और 53 से जस्ट बड़ा कौन सा है, 71 ठीक है, now, second, 40, 66, 15, 10 अब इसमें सार्च करेंगे, smallest number कौन सा है, 10 तो हम लिखेंगे, 10, 10 से जस्ट बड़ा कौन सा है, 15 तो हम लिखेंगे, 15, 15 से जस्ट बड़ा number, 40 40 से जस्ट बड़ा number, 66 ठीक है, अब हम करेंगे, 25, 36, 47, 23 अब इस रो में, smallest number कौन सा है, 23 तो हम smallest number को सबसे पहले लिखेंगे, 23 फिर उससे जस्ट बड़ा number कौन सा है, 25 तो हम 25 लिखेंगे, 25 से जस्ट बगर number कौन सा है, 36 36, अब सबसे biggest number कौन सा है, 47 तो सबसे लास्ट में हम biggest number लिखेंगे, 47 चीक है, यह हो गया हमारा, ascending order अब आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा, ascending order अब हम करेंगे, de-ascending order वाट इस दमीन ओफ de-ascending order de-ascending order में इसका ascending का उल्टा होता है, ना we will write numbers in greatest to smallest, ओके, हम greatest number सबसे पहले first number पे greatest number लिखेंगे, सबसे बड़ा number then उससे छोटा, then उससे छोटा और सबसे last में सबसे छोटा number हैगा smallest में हम सबसे छोटा number लिखते हैं सबसे पहले और de-ascending में, sorry, ascending में सबसे छोटा number लिखते हैं और de-ascending में सबसे बड़ा number हम लिखी हुए तो number two है, arrange the following numbers in de-ascending order A, double R, A, N, G A, double R, A, N, G arrange them in de-ascending order De-ascending order यहां तो हमने ascending order में लिखे थे, यहां हम de-ascending order में लिखेंगे 16, 3, 12, 11, 15 अब इनको हम de-ascending order में कैसे लिखेंगे de-ascending order में सबसे पहले, first of all, biggest number तो biggest number कौन सा है, 16 तो 16 को हम सबसे पहले लिखेंगे biggest number 16 है, अब 16 से जस्ट छोटा number कौन सा है, 15 15 से जस्ट छोटा number 12 12 से जस्ट छोटा 11 और सबसे smallest number 3 तो 3 को हम सबसे last में लिखेंगे ठीक है, नाव नेक्स्ट इस 18, 7, 4, 10, 9 अब इसमें सबसे biggest biggest number कौन सा है, 18 तो सबसे पहले biggest number लिखेंगे 18, 18 से जस्ट छोटा 10 10 से जस्ट छोटा 9 9 से जस्ट छोटा 7 और 7 से जस्ट छोटा 4 तो यह है deascending order One more 17, 14, 7, 5, 1 और आश्ट में 90, 78, 95, 82 और 7 अब इसमें biggest number कौन सा है? deascending में हम biggest to smallest लिखते हैं तो सबसे biggest number कौन सा है? 17 तो 17 लिखेंगे फिर उससे छोटा number कौन सा है? 14 14 से जस्ट छोटा number 7 17, 14, 7, 5, and 1 इस रो विच इस जस्ट लिखेंगे? इस जस्ट लिखेंगे? जस्ट लिखेंगे? 90 से जस्ट छोटा, 82 82 से जस्ट छोटा, 78 78 से जस्ट छोटा, 70 चीक है? I think you all are understood आप सब को समझ में आगे होगा deascending order deascending order में हम greatest to smallest number जिन्स की बड़े से छोटे की तरब लिखेंगे हैं तो चल्द लिखेंगे, टू पेस नंबर 24, 25, and 27 पेस नंबर पेस नंबर 24, 25, and 27 यह आप अपनी बुक में भी complete करेंगे and do this work exercise 8 आप अपनी notebook में भी complete करेंगे and also write in your notebook आपको book में भी करना है और notebook में भी यह वाला work complete करना है Thank you कीज़नी पाओे में लिए में भी कि प्लाप लिए गाहर करेंगे पंपनी लिए प्रशतर अपना है दिए अपना है झाली करेंगे करेंगे झाल झाल